Technical Purohit को कर दे सब्सक्राइब और साथ में दबा दे इस बेल को और ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दे ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको मिल सके।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे Technical Purohit चैनल पे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि गूगल क्रोम ब्राउज़र की जो भाषा है उसको हम कैसे चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों गूगल क्रोम ब्राउज़र जो है वो इंग्लिश भाषा में है, अगर दोस्तों उसको हम हिंदी भाषा में करना चाहते हैं तो दोस्तों उस भाषा को हम कैसे चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको यही जानकारी बताने वाला हूँ। तो दोस्तों मेरा नाम है नरेश लव पुरोहित और आप देख रहे हैं Technical Purohit चैनल। तो चलिए दोस्तों एक छोटे से इंट्रो के साथ करते हैं हम अपने वीडियो की शुरुआत। तो दोस्तों हम आ चुके हैं हमारे मोबाइल के होम स्क्रीन पर। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर अभी पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और साथ में बेल आइकॉन को भी दबा देना ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको मिल सके। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमें सबसे पहले हमारा जो क्रोम ब्राउजर है उसको ओपन कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लिया हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप नीचे देख सकते हो डिस्कवर ऑफ लिखा हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर जो सेटिंग का ऑप्शन है इस पर हमें सबसे पहले क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर टर्न ऑन कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो हमने जैसे डिस्कवर का जो टर्न ऑन किया उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे हमें न्यूज़ दिखाई दे रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो हमें जो अभी न्यूज़ दिखाई दे रहे हैं तो दोस्तों ये वाला जो न्यूज़ है वो अभी इंग्लिश में आ रहा है। तो दोस्तों इसको हम हिंदी भाषा करके बताने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको दो तरीके बताऊंगा जिससे आप यहाँ पर इंग्लिश भाषा को आप हिंदी कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले ऊपर आप देख सकते हो हमें थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों इस थ्री डॉट पर हमें क्लिक कर लेना है। उसके बाद तो दोस्तों यहाँ पर आप नीचे देख सकते हो हमें सेटिंग का एक ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों इस सेटिंग पर हमें क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें नीचे की ओर आना है। तो दोस्तों यहाँ पर नीचे आप देख सकते हो साइट सेटिंग के नीचे एक लैंग्वेज का ऑप्शन दिया हुआ है। तो दोस्तों इस लैंग्वेज पर हमें क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें देख सकते हो यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज सेलेक्ट किया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर नीचे आप देख सकते हो ऐड लैंग्वेज का एक ऑप्शन है। तो दोस्तों यहाँ पर हमें क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपके हिसाब से आप कोई भी भाषा यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो, आप अपनी भाषा में क्रोम ब्राउजर को कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर मैं हिंदी करके आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप नीचे की साइड पर आओगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो हिंदी का एक ऑप्शन है। तो दोस्तों इस पर हमें क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों हमारा जो लैंग्वेज है वो यहाँ पर हिंदी ऐड हो चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से हम बैक आएंगे। तो, तो दोस्तों बैक आने के बाद एक बार हमारा जो सर्च हिस्ट्री है उसको हमें क्लियर कर लेना। तो दोस्तों हिस्ट्री पर चले जाना है। उसके बाद दोस्तों क्लियर ब्राउजर पर हमें क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्लियर कर लेना है। तो दोस्तों हमारी जो हिस्ट्री है उसको एक बार क्लियर कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे अभी भी इंग्लिश भाषा आ रहा है। तो दोस्तों आपको एक सेटिंग और करना है। तो दोस्तों यहाँ से हमें बैक आ जाना है। तो दोस्तों बैक आने के बाद हमारे मोबाइल की जो सेटिंग है उसको यहाँ पर हमें ओपन कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर सेटिंग को ओपन करने के बाद ऊपर आप देख सकते हो हमें सर्च बार का एक ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों इस पर हमें क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें लैंग्वेज एंड इनपुट का ऑप्शन सर्च कर लेना है। तो दोस्तों उसके बाद यहाँ पर लैंग्वेज एंड इनपुट पर आप जैसे क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पर हमारा जो लैंग्वेज एंड इनपुट ओपन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमें सबसे ऊपर जो लैंग्वेज लिखा हुआ है उस पर हमें क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर भी इंग्लिश भाषा सेलेक्ट किया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर हमें ऐड लैंग्वेज पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें हिंदी सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर हिंदी पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें सेट एज डिफॉल्ट पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हिंदी भाषा जो हमारा है वो यहाँ पर ऐड हो चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से हमें बैक आ जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से मैं बैक आ जाता हूँ। उसके बाद दोस्तों हमारा जो रिसेंट में हमारा जो क्रोम ब्राउजर ओपन है तो दोस्तों यहाँ से हमें क्लियर कर लेना है। वापस आपको क्रोम ब्राउजर ओपन करके बता देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ से मैं क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर क्रोम ब्राउजर को ओपन करने के बाद आप देख सकते हो हमारा जो क्रोम ब्राउजर है वो हिंदी हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप देख सकते हो हमारा जो क्रोम ब्राउजर की जो भाषा है वो हिंदी हो चुकी है। तो दोस्तों इस तरह से हम अपने गूगल क्रोम ब्राउजर की जो भाषा है उसको चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।